Hello and welcome to my channel. आज हमें देख रहे हैं Aries यानी मेष राशि के लिए दिसंबर 2022 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है। गर्ल्स बॉय सभी के लिए रीडिंग होगी, जो सिंगल है, मैरिड कपल्स है, या आप अगर किसी रिलेशनशिप में तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस होंगे। यहाँ मैं कार्ड शफल करूंगी, आप चाहे तो कार्ड की शफलिंग को अवॉइड भी कर सकते हैं और डायरेक्ट टाइम स्टैम्प्स पर जाकर रीडिंग को देख सकते हैं। टैरो के साथ स्टार्ट करते हैं आपके लिए Aries. ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफ़ी कुछ मैसेजेस हैं। टैरो के साथ स्टार्ट करते हैं आपके लिए रीडिंग। फर्स्ट कार्ड आपके लिए आया है नाइन ऑफ कॉइन्स का। तो आप में से कुछ लोग रिलेशनशिप में हैं टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन के साथ, यानी वृषभ राशि, मकर राशि, कन्या राशि के आपके पार्टनर हैं। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि वो अपने जो भी कैरियर सेक्टर है उसमें बहुत अच्छा ग्रो करेंगे और बहुत अच्छा अर्निंग सोर्स उनका रहेगा और जो पैसा वो कमाएंगे उसको आपके साथ शेयर करेंगे, अबंडेंस भी शेयर करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ आपके कैरियर में भी वो हेल्प करेंगे किसी तरह से, स्पेशली दिसंबर के मंथ में। और अगर आप एक सिंगल पर्सन हैं तो आपकी लाइफ में ऐसा कोई पर्सन आ सकता है जो इन साइन वाला हो, यानी टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन हो, और वो आपको वर्क प्लेस पे मिले, उनसे आपका रिलेशनशिप स्टार्ट हो या फ्रेंडशिप स्टार्ट हो, इसके काफ़ी चांसेस हैं। और ये फाइनेंशियली काफ़ी स्टेबल पर्सन होंगे ऐसा लग रहा है। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है नाइन ऑफ वॉन्ड्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स, आपकी जो पार्टनर है वो कुछ लोगों के पार्टनर फायर साइन है, यानी Aries, लियो, सैजिटेरियस हो सकते हैं, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि के हैं आपके पार्टनर। और काफ़ी फायरी एनर्जी वो इस मंथ में कैरी करेंगे। अगर फायर साइन नहीं भी हैं तो काफ़ी पैशनेट रहेंगे आपको लेकर, वो स्टैंड लेने के लिए यहाँ तैयार दिख रहे हैं। किसी तरह का वो प्रॉब्लम नहीं चाहते। अगर कोई थर्ड पार्टी है या कोई भी सिचुएशन अगर आप लोगों के बीच में ऐसा है कि आप लोग अभी तक कनेक्ट नहीं हो पा रहे, तो इस चीज़ को वो ख़त्म करेंगे, यानी आपके बीच में जो डिस्टेंस था वो ख़त्म होने वाला है। और काफ़ी लव, पैशन, एनर्जेटिक वो आपको लेकर फील करेंगे, बहुत उनके अंदर पैशन आएगा और आपको लेकर पैशनेट फील करने वाले हैं और काफ़ी स्टैंड लेने की पोजीशन में रहेंगे। कोई प्रॉब्लम नहीं चाहते इस रिलेशनशिप में, इस तरह की पोजीशन में रहेंगे, फाइट करने को यहाँ तैयार दिख रहे हैं। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है जैसा किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। आप में से कुछ लोग किसी ऐसा लग रहा है कि फायर साइन के साथ डेफिनेटली आपका कनेक्शन है, Aries, लियो, सैजिटेरियस हो सकते हैं आपके पार्टनर। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि अगर आप एक सिंगल पर्सन है तो इस फायर साइन पर्सन का पेरिस प्रपोजल आपके लिए आ सकता है या इनसे आपकी फ्रेंडशिप हो सकती है। और ये लीडरशिप स्किल्स रखने वाले बहुत ही मैच्योर माइंडेड, इंटेलिजेंट पर्सन हो सकते हैं। वहीं ऐसा भी लग रहा है Aries कि आप किसी मैरिड पर्सन के साथ रिलेशनशिप में हैं कुछ लोग, और ये पर्सन जो है वो आपको सपोर्ट सिस्टम की तरह देखते हैं। तो कुछ लोगों के लिए ऐसा भी लग रहा है कि आप किसी शादीशुदा इंसान के साथ रिलेशनशिप में हैं या कोई मैरिड पर्सन है, ऑलरेडी किसी कार्मिक पैटर्न में उलझा हुआ पर्सन है जो आपको लेकर बहुत पैशन फील करने वाला है इस मंथ में। ऐसी भी एनर्जीज यहाँ दिख रही है और इनके अंदर काफ़ी लव, पैशन और आपको लेकर एक फ्यूचर वो प्लान करते हुए दिख रहे हैं और इस तरह की भी एनर्जीज है कुछ Aries के लिए यहाँ। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है द लवर्स, तो बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड आया है फ्रेंड्स आपके लिए। तो इस मंथ में सभी Aries के लिए बहुत ही अच्छा मंथ रहने वाला है क्योंकि यहाँ हम लव रीडिंग्स देख रहे हैं, लव लाइफ से रिलेटेड मैसेजेस देख रहे हैं और यहाँ लवर्स कार्ड आया है। तो आप में से कुछ लोग जेमिनी के साथ कनेक्शन में हैं और कुछ लोग जो जेमिनी के साथ कनेक्शन में नहीं भी हैं। तो इस मंथ में आपके पार्टनर आपको आपको लेकर लव पैशन फील करने वाले हैं और रोमांटिक मोमेंट्स कपल्स के बीच में आने वाले हैं। इस मंथ में फिजिकल डिस्टेंस खत्म होगा और लवी डवी मोमेंट्स इस मंथ में आप अपने लिए देखेंगे। अगर आप एक सिंगल पर्सन हैं तो काफ़ी लविंग, केयरिंग और रोमांटिक पर्सन से इस मंथ में मिल सकते हैं और ये काफ़ी ब्यूटीफुल पर्सन होंगे जिनके साथ आपका कनेक्शन बन सकता है इस मंथ में, ऐसा यहाँ दिख रहा है। और कुछ लोगों के लिए आप अपने सोलमेट से मिलें, उनके साथ आप रिलेशनशिप में आगे बढ़ें, ऐसे भी चांस हैं। और नेक्स्ट कार्ड यहाँ से आया है एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो फ्रेंड्स ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों के साथ काफ़ी प्रॉब्लम्स रहे हैं रिलेशनशिप में, बहुत अप डाउन्स आपने देखे हैं और कुछ लोग ऐसा है कि आपने शायद होप ही लूज कर दी है कि शायद इस रिलेशनशिप में कुछ नहीं रखा है और आप पीछे मुड़ के नहीं देखना चाहते। किसी तरह से आपको बहुत परेशानियां मिली है, रिश्तों में धोखा मिला है, बहुत प्यार में आपने बहुत परेशानियां देखी है और इस वजह से रिश्तों से आपका विश्वास उठ गया है और इसी वजह से आप पीछे मुड़ के नहीं देखना चाहते और बहुत सारे इश्यूज हैं आपके और आपके पार्टनर के बीच में। कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस है, नो कांटेक्ट है, या वो आपसे बात नहीं कर रहे या आप ही उनसे बात नहीं करना चाह रहे, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। पर फिर भी आप हिम्मत नहीं आ रहे, आप सिचुएशंस को डील करने के लिए यहाँ तैयार दिख रहे हैं दिसंबर के मंथ में और ये आपके लिए बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन भी होगा। आपका कॉन्फिडेंस आप नहीं खोने वाले Aries, सबसे अच्छा ये आपके लिए रहेगा कि आप इस कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ें। चाहे आप एक सिंगल पर्सन हैं या आपने अगर किसी ब्रेकअप को देखा है तो भी आप अपने आप को हारा हुआ बिल्कुल महसूस नहीं करने वाले और अपने लिए आप खड़े रहेंगे, ऐसी आप स्थिति में रहेंगे। और नेक्स्ट कार्ड यहाँ से आया है डेथ का। तो आप में से कुछ लोगों ने डेफिनेटली बहुत बड़े ट्रांसफॉर्मेशन को देखा है। कुछ लोग किसी स्कॉर्पियो के साथ रिलेशनशिप में थे या हैं और यहाँ ऐसा लग रहा है कि आपने एक रिलेशनशिप की एंडिंग भी देखी हो सकती है। कुछ लोगों का तलाक हुआ हो सकता है, कुछ लोगों का ब्रेकअप हुआ है और कुछ लोग अभी रिसेंटली किसी लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप से बाहर आए हैं और ये उनके लिए एक लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस जैसा था और इसी वजह से डेथ कार्ड ये कह रहा है कि आप एक नई तरह से लाइफ में शुरुआत करेंगे। इस दिसंबर मंथ में कोई नया स्टेप आप अपने लिए लेने वाले हैं, जीवन को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं और एक नई और ऊर्जावान तरीके से शुरुआत आपके लिए लिखी हुई है इस मंथ में सभी Aries के लिए। तो यहाँ दिख रहा है। और वहीं हम ऑरेकल डेक से अगर कार्ड्स देखें तो फर्स्ट कार्ड आया है थॉट्स का। तो यहाँ अगर आप लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस है या नो कॉन्टेक्ट चल रहा है तो भी आपके पार्टनर आप ही को लेकर बहुत ज़्यादा सोचे जा रहे हैं, उनकी थॉट्स में आप हैं फ्रेंड्स, ऐसा यहाँ दिख रहा है। और नंबर सिक्सटीन आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंस रखेगा। ये वो डेट हो सकती है जब फिर से आप अपने पार्टनर से कनेक्ट हों या ऐसे किसी पर्सन से मिलें जो क्रिएटिव फील्ड से हों, writer, painter, architecture, YouTuber, blogger हो सकते हैं। इस तरह का भी यहाँ लग रहा है। नेक्स्ट कार्ड आया है, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है, कॉर्टशिप का कार्ड है। तो आप अपने पार्टनर से बहुत जल्द मिलेंगे, ऐसे चांस यहाँ दिख रहे हैं दिसंबर के मंथ में। और काफ़ी एक दूसरे के साथ इमोशनल अटैचमेंट आप लोगों का रहने वाला है, एक कॉर्टशिप आप लोगों के बीच में रहने वाली है। और कुछ लोगों के लिए वर्क प्लेस वाला लव स्टार्ट हो सकता है फ्रेंड्स, ऐसा भी दिख रहा है। और आप उनके साथ काफ़ी कनेक्टेड फील करेंगे। कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आप अपने कलीग्स के साथ रिलेशनशिप में हैं या इस मंथ में वो आपको डेट करें, इसके काफ़ी चांसेस हैं। नेक्स्ट कार्ड आया है मैसेज का। तो जिनसे आप मैसेज एक्सेप्ट कर रहे थे या फ़ोन कॉल एक्सेप्ट कर रहे थे वो भी आपको मिल सकता है। यहाँ ऐसा दिख रहा है, यहाँ ऐसा लग रहा है कि अगर आप लोगों का नो कॉन्टेक्ट था या बातचीत बंद थी तो इस मंथ में शुरू हो सकती है। नंबर सेवन आया है तो डिवाइनली काफ़ी गाइडेड और ब्लेस्ड है इस मंथ में आप। और यहाँ से कार्ड आया है थीफ का। तो कुछ लोग थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं और उन्होंने आप लोगों के बीच में बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट किया, पर आपके पार्टनर इस चीज़ को रिवील करेंगे और आप काफ़ी हंसने मुस्कुराने वाले हैं इस वजह से। तो हो सकता है कि थर्ड पार्टी की वजह से अगर कुछ हुआ है तो वो चीज़ आप की पार्टनर जो है और आपके बीच में जो चीज़ें थी वो सॉर्ट आउट होने वाली है। तो किसी की चोरी पकड़ने वाले हैं आपके पार्टनर। किसी थर्ड पर्सन का अगर इंटरफेयर था तो वो ख़त्म होगा आप लोगों के बीच में। और यहाँ कुछ लोगों के पार्टनर जो हैं वो पुलिस में हो सकते हैं और ट्वेंटी फोर ईयर के हो सकते हैं। यहाँ अगर हम देखें तो नेक्स्ट कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल आया है Aries. आप लोगों के लिए मैरिज का कार्ड आया है तो शादी हो सकती है आपकी इस मंथ में तय और सगाई शादी का सीन बन सकता है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप में से काफ़ी लोगों की मैरिज फिक्स हो सकती है या आप अपने मैरिज पार्टनर से मिलें, इसके भी काफ़ी हाई चांसेस हैं और ये काफ़ी लविंग, केयरिंग और ब्यूटीफुल पर्सन होने वाले हैं। और एक ब्लेस्ड मैरिज आप देखेंगे इस मंथ में अपने लिए हो सकती है आपकी फिक्स हो या आप इस मंथ में ऐसे किसी पर्सन से मिलें जिससे आगे चल के आपकी शादी हो, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। और ये बहुत कंपैटिबल होंगे आपके person soul level, mind level और बॉडी लेवल पे। और यहाँ से अगर हम देखें तो नेक्स्ट कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल आया है आपके लिए, जैसा वेल्दी मैन का कार्ड है, तो ये जो पर्सन आपसे कनेक्ट हो इस मंथ में वो काफ़ी पैसे वाले होंगे, बहुत उनका नाम, पैसा, शोहरत होगी इनके पास, जिनसे आपका कनेक्शन बने। बिजनेसमैन या वुमन हो सकती हैं ये। और नंबर थर्टीन किसी तरह से आपके लिए सिग्निफिकेंस रखेगा इस मंथ में। वहीं हम देख रहे हैं ऑरेकल डेक से आपके लिए, तो मून एनर्जी का कार्ड आया है आपके लिए। तो कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि मदर रिलेटेड इश्यूज हैं, आपके पार्टनर की मदर शायद रेडी नहीं है आपके रिश्ते को लेकर, या उनकी तरफ से कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर है लव लव एंड रिलेशनशिप्स में स्पेशली। तो मून एनर्जी बता रही है कि आप लोगों के रिश्तों में कहीं ना कहीं मदर रिलेटेड इश्यूज है, ये चीज़ यहाँ दिख रही है। मैसेज दिया गया है, surrender to the nature, ebb and flow of life. If you are feeling confused, this fairy comes to calm emotion and reassure you that peace of mind is possible. यहाँ फेरीज आपको कह रहे हैं कि आपके लिए इस सिचुएशन में भी शांति बनाए रखना आपके लिए सही रहेगा। थोड़ा सा धीरज रखें, आपके लिए सब कुछ ठीक होने वाला है आने वाले वक्त में। और वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है फ्रेंडशिप का, तो कुछ नए अच्छे फ्रेंड्स आपको इस मंथ में डेफिनेटली मिलेंगे और ये लाइफ लॉन्ग फ्रेंडशिप आपके लिए आ रही है। और ये यहाँ जो मैसेज दिया गया है, fairies and human alike need friends, now is the time to seek out those who will support and encourage you on your journey to fulfill your dreams. ये ऐसे फ्रेंड्स मिलेंगे जो आपको अपने लाइफ पर्पस में बहुत हेल्प करने वाले हैं, तो इनसे आप ज़रूर कनेक्ट हों, ऐसा आपके लिए मैसेज आया है। तो कुछ बहुत अच्छे फ्रेंड्स आपको ज़रूर मिलेंगे Aries, सभी Aries के लिए ऐसा लग रहा है। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है विश वाइसली का, और यहाँ जो मैसेज है, use your wishes wisely to manifest your heart's desire and take practical steps towards making your dreams come true. जी, यहाँ आपके लिए कहा गया है कि जो भी आप मैनिफेस्ट करेंगे इस मंथ में वो आपके लिए पूरा हो सकता है। तो जो आप मांग रहे हैं उसे सोच समझ कर मांगें, क्योंकि आपकी कोई बहुत दिली इच्छा जो है वो ज़रूर पूरी होगी इस मंथ में। तो अपना मैनिफेस्टेशन जारी रखें और यहाँ सोच समझ के ज़रूर मांगेंगे आप इस मंथ में, ऐसी आपको गाइडेंस आई है। और यहाँ अगर हम देखें जो पर्सन आपसे कनेक्ट हो सकते हैं उनके ज़ोडिएक साइन इनिशियल्स क्या हो सकते हैं और आपके पार्टनर इस मंथ में क्या मैसेज देंगे ये भी हम देख रहे हैं। पर्सन के इनिशियल्स अगर हम देखें तो इन नाम से हो सकता है आपके पार्टनर का नाम, कुछ लोगों के लिए आर नाम से हो सकता है, और डी जेड ओ एक और ले लेते हैं, एम नाम से भी उनका नाम हो सकता है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम और उनके इनिशियल्स तो ये हैं। वहीं ज़ोडिएक साइन देखें, सेजिटेरियस हो सकते हैं आपके पार्टनर, धनु राशि के, कैंसर हो सकते हैं कर्क राशि के, और कुछ लोगों के लिए पाइसिस भी आपके पार्टनर हो सकते हैं मीन राशि के, और लियो भी आपके पार्टनर हो सकते हैं यानी सिंह राशि के। आपके पार्टनर आपको इस मंथ में क्या मैसेज देना चाहेंगे ये भी हम देख रहे हैं।
Why did you break my heart? Maybe आप लोगों का ब्रेकअप हुआ है तो वो पूछ रहे हैं कि आपने उनका दिल क्यों तोड़ा, आपने शायद किसी को रिजेक्ट किया है। I have never open myself to anyone like I have with you. जी ऐसा भी मैसेज है। और the more I push you away only makes me want you more. जी ऐसा मैसेज है कि वो जितना आपसे पीछे हटते हैं उतना ही आपके प्यार में पड़ जाते हैं। और please try to understand how I feel for you. वो चाहते हैं कि आप उनकी फीलिंग्स को समझें, ऐसा मैसेज है। For me you are the one and only one. जी ऐसा भी मैसेज है। I dream of you every night my sweetheart. वो आप ही के सपने देखते हैं हर रात, ऐसा मैसेज है। तो आप लोगों के लिए यही मैसेजेस थे और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have happy month Aries.